सबको जय मसीह की। आज हम बात करेंगे कि Bacchon ko Prabhu Mein kaise badhaya जाए। बच्चों को सबसे पहले कि हमें बाइबल स्टोरी सुनाना चाहिए और सब सब जो हमारे नबियों के बारे में भी उनको बताना चाहिए कि वो हर एक कैरेक्टर्स को समझे बाइबल में क्या लिखा है। खाते और सोते वक्त भी प्रभु के बारे में हमें उनको बताना चाहिए कि कैसे हमें प्रार्थना करना है खाने से पहले और सोने से पहले। बच्चों को सभी चीज़ों पर प्रार्थना करना सिखाएँ, खोई हुई चीज़ों के लिए भी प्रार्थना करना सिखाएँ और नए सामान के ऊपर भी हाथ रखकर प्रार्थना करना सिखाएँ। जाते आते वक्त भी उनको सिखाएँ कि कैसे प्रार्थना किया जाता है प्रभु से। और हमारी हर एक जो समस्या होती है प्रभु के चरणों में छोड़ने के लिए भी प्रार्थना करना चाहिए। एक वचन है जो हमारे बाइबल में लिखा है, अपनी सारी कल्पनाएँ तुम यहोवा पर डाल दो, उसको तुम्हारा ध्यान है। ये वचन अगर जब हम बच्चों को सिखाते हैं तो बच्चे भी सीख जाते हैं कि उनको कैसे प्रेयर्स करना चाहिए आते वक्त, जाते वक्त, और हर एक टाइम पे प्रभु हर एक समय में उनके साथ रहेंगे। डिसिप्लिन में बच्चों को रखना चाहिए, बच्चों के साथ मिलकर क्रिश्चियंस फिल्म देखना चाहिए और उन बाइबल नबियों के बारे में भी बताना चाहिए। सभी बातों पर बच्चों को दूसरों से कंपैरिजन नहीं करना चाहिए क्योंकि बच्चे प्रभु के देन होते हैं। अगर हम उनको तकलीफ़ देंगे कि तकलीफ़ देंगे तो वो हमें नहीं समझेंगे। बच्चों को समय देना चाहिए उनको आत्मिक उन्नति के लिए। उनको हर एक चीज़ पे हमें गाइड करना चाहिए कि तुम्हें ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, बुरे संगति से दूर रहना चाहिए। अगर कोई बुरे संगति में है तो उसके लिए भी प्रार्थना करना चाहिए। स्कूल्स में भी और कॉलेजेस में भी हमें सुसमाचार प्रचार करना चाहिए, बच्चों को सिखाना चाहिए। अकेले फिल्म नहीं दिखाना चाहिए, ना ही उनको मोबाइल देकर गेम खेलने के लिए छोड़ना है, नहीं तो बच्चों को प्रभु बहुत दंड देते हैं अगर हम गेम खिलाने के लिए बच्चों को मोबाइल देने से। नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड होने से बुरा संगति से भी उनको दूर रखने के लिए भी हमें प्रार्थना करनी है, उनको शिक्षा देनी है कि वो ख़राब संगति से दूर रहें और हमें भी प्रार्थना करनी चाहिए। बच्चे भी अपने पेरेंट्स के लिए प्रेयर करना चाहिए और पेरेंट्स भी अपने बच्चों के लिए प्रेयर्स करना चाहिए। अगर दोनों तरफ से हम प्रेयर करते हैं तो हमारा लाइफ जो होता है मसीह लाइफ, वो बहुत ईजी हो जाता है। हर एक चीज़ के लिए हम जहाँ पे जाते हैं, हम कहाँ से आते हैं, हमें क्या करना चाहिए, हर एक चीज़ बच्चों को पूरा एजुकेट करना चाहिए।